वेश्टे तो कहा जाता है कि इंसान अगर किसी चीज से डरता है तो वो है साफ जो एक ही जटके में किसी भी इंसान की पहचान को खतम कर सकता है आप सभी ने अब तक दुनिया में कई जहीले सांपों को देखा होगा लेकिन आज हम आपको वर्ल्ड के सबसे बड़े सांपों से मिलाने वाले हैं कुछ ऐसे सांप जो एक बार में गाय, इंसान और बक्री जैसे बड़े से बड़े जानवाड को निंगल जाते हैं तो वीडियो यूनिक और मज़दार होने वाला है, बने रहेगा वीडियो का अंतक, आगे बरनेस पहले हमारे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने अब तक हमारे सेनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज सब्सक्राइब कर दें, ताकि इसी तरह की जानकारे सबसे पहले आप तक पहुच, तो चलिए, शुरू करते हैं, नमबर 10, 33 फीट अनाकॉंडा, जी हाँ दोस्तों, यहां अनाकॉंडा ब्राजिल में एक साइट कंस्ट्रक्शन के दुरान दिखा गया था, जब वहां खरी एक एमरत को गिराया गया, तो वहां गिरा मलवा अपने आ जीली उची क्रेन से उठा लिया, लेकिन साप के लंबाई जदा थी, जिस वजह से साप का मुँ अभी भी जमीन पर लटक रहा था, इस साप का वीडियो भी रिकॉर्ड क्या गया था, इस साप के लंबाई 33 फीट और मोटाई 31 फीट बाई 2 फीट की थी, और वजन लगवक 4000 किलो का था, लेकिन यह साप मलवागिर ने और उसके बाद क्रेन से उठाए जाने की वज़र से जिन्दा नहीं बच सका, किन हमें याद दिलाता है कि प्राकिर्थी की रचना कितनी अदभूत और अनोखी है, ब्राजिल की नदी में कुछ लोग घुमने निकले थे, तब उनका सामना बहुत दीविशाल का एनाकॉंडा सुवा था, जो उनकी नौका के आसपास घूम रहा था, यह एनाकॉंडा एक फुला हुआ था, जिससे देखकर पता चल रहा था कि इन्होंने हाल ही में किसी ब्रेजनवर का अपना सिकार बनाया था, इस वीडियो में नौच नमर एट, मिरुजा, जी हाँ दोस्तों, बाड़ा अक्टूबर दुजर एक ग्यारा को कनार्ट सिटी में या पाइथन खोजा गया था, इस सांप की लंबाई 25 फीट लंबा था और उस समय इसे दुनिया का सबसे लंबा सांपों में सामिल किया गया था, इस सांप की उम्र गोज और हीरन जैसे जनवर दिये जाते थे, नमर सेवन मलेसिया पाइथन जी हाँ दोस्तों, दुनिया का सबसे लंबा पाइथन इसके मिलने के तीन दिन बाद ही अंडे देने के दौरान इस सांप की मौत हो गई थी, मलेसिया में पाया गया या शांप एक पीकप ट्रक से लंबा था, आम तोरपड़े ऐसे ट्रक की लंबाई 19.3 फिट होती है, और साथ ही यह सांप हमारे पिछले सांप मौरुशा से भी लंबा था, जिससे नाम गिनीज बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी सामिल किया गया था, नमर सिकागो सनेक जी हाँ दोस्तों, यह असल में बेहद बड़ा सांप था, उन्होंने उचाई से इस सांप की फोटो लिये, लेकिन जैसे ही वह अपने हिलीकप्टर से सांप के पास पहुंचे तो सांप ने उन्हें हिलीकप्टर पड़ा हमला कर दिया, इन तस्वीरों की अध्यन करनते हुए सांप की लंबाई, पता चलता है कि यह सांप सोफिट से भी जदा लंबाड़ा होगा, नमबर फाइब दन है, अफ्रेकन लोगों की कहानियों के अनुशार नाव, एक बहुती ड्रावना सांप है, जिसकी लंबाई सोफिट से भी जादा है, बताया जाता है कि नाव का सर बिल्कुल ड्रागन क की तरह होता है, और इसके मुँपर सांस लेने के लिए साथ नाक होते हैं, जो इसे देखने में और भी ड्रावना बना देती है, यहां के लोग जो की आदिवासी हैं, और वरनिये के विलिये प्रीवर के पास रहते हैं, उनका मानना है कि यह सांप दानव की तरह ही बहुत होना है, और वह अपनी मर्जी से रूप परिवर्तन भी कर सकता है, उसे उसके सांप रूप में भी लोगों ने कई बार देखने की बात कही है, नमर 4.49 फिट पाइथन जी हां दोस्तों, यह हैं उन्चास फुट का आजगर, यानि कि 15 मिटर लंबा है, इसकी तो लंबाई देखकर ही किसी की जान निकल जाए, एक बार इंडोनेसिया में एक पती पतनी काम कर रहे थे, उन्हें अचानक यह सांप दिख गया, उस शमय यह सो रहा था, इसे देखकर पहले तो उन्हें समझ में नहीं आया कि इतना बड़ा यह क्या है, लेकिन जब बात में पाता चला यह तो सांप है, और वह भी अजगर, तो उन्होंने लोग परशासन को इसकी खबर दी, इसे जैसे तैसे पकड़ा गया, और अभी यह एक जू में बंद है, इसके बारे में कहा जाता है कि किसी भी इनसान को एक ही जटके में निंगल सकता है, जू में जो भी इसकी देखव को शांपो का राजा क्यों कहा जाता है, आखिर पूरी दुनिया ने देखकर क्यों डर जाती है, आपका सोचना बिल्कुल सही है, यह दुनिया के सबसे जहिले सांपो होते हैं, अगर किसी को इसने डस लिया तो उसका बचना इंपोशीबल है, दस फिट से लेकर या तेरह लंबे होते हैं, हाला कि दुनिया का सबसे लंबा कोब्रा सांप 18 फिट 9 इंच का पाया गया था, जिसे इंडोनेशिया में पकड़ा गया था, अभी यह सांप लंदन के एक जूम में रखा गया है, क्या आप यकिन कर सकते हैं कि यह एक बार में 7 ml जहर अपने अंदर से नि काट ले तो वह तीन घंटे के अंदर ही मर जाता है, सायद यही वज़य है कि इन्हें शांपो का राजा कहा जाता है, नमबर तू, ब्लैक बामबा जी हाँ तो यह सांप दुनिया के सबसे जहीलों सांपो में से एक है, यह सांप अफरेका का साहरन जंगल में पाया जाता है इन्हें इनके ब्लैक कलर के जबरे के लिए भी जाना जाता है, ब्लैक मामबा को चूजे खाना बहुत पसंद है, यह सांप तक रिवन 6 फिट से लेकर 9 फिट तक लंबा होता है, एक तरह से देखा जाए तो यह इनसान से भी लंबे होता है, हाला कि आफरीका में एक बार 14 फिट लंबे ब्लैक मामबा भी देखा जा चुका है, जब यह सांप किसी को काड़ता है, तो उसके बचने के लिए जदातर उसे चालिसमेंट का समय होता है, या एक घंटे में बाड़ा मिली तक बिना थके बिना रुके रेंग सकता है, कहा जाता है कि यह शांप अफरीका क जी हां दोस्तों, यह भी अमेरिका में पाई जाने वाले अनकोंडा का एक पर जाती है, इनकी लंबाई नॉर्मल अनकोंडा के तरह बहुत जादा तो नहीं होती, लेकिन इनके वावजुदिया कम खतरनाक नहीं होता, आपको बता दे कि यह अमेरिका के एक सहर में एक बार देखे गये थे, इन्हें नदी के किनारे एक पुलिश ओफिसर ने देखा था, कहा जाता है कि यह शाप भी लोगों को निगल लेते हैं, जब लोगों ने इन्हें देखा तो सब लोग इतना डढ़ गए कि वह उस एरिया को खाली करके चले गये, तो दोस्तों यह थे दुन